So hello everyone, welcome to special study. दोस्तों आज फिर से एक नया वीडियो लेके हाजिर हुआ हूं और इस वीडियो में हम Plant Physiology biology के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे जो कि आपके आने वाली एग्ज़ाम के लिए काफ़ी बेहतरीन साबित होंगे। और दोस्तों हाल ही में जितने भी एग्ज़ाम हो रही है उन सभी में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे ही जा रहे हैं, इसीलिए इस टॉपिक को कवर कर रहा हूँ। और बता दूँ कि ये पार्ट टू रहने वाला है, इससे पहले मैंने part one video already upload कर चुका हूँ, ठीक है। तो इस वीडियो में भी हम सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे, तो लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इग्नोर मत कीजिएगा क्योंकि क्वेश्चन कोई सा भी आपकी एग्जाम में आ सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन रहेगा, प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? तो देख सकते हो काफ़ी बार ये एग्जाम में देखने को मिला है क्वेश्चन कि प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक होती है। तो याद रखिएगा कार्बन डाइऑक्साइड गैस महत्वपूर्ण होती है प्रकाश संश्लेषण के लिए। अगला सवाल है, पौधे एवं पेड़ का खाना तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो पौधे एवं पेड़ का जो खाना तैयार करने की प्रक्रिया है उसे हम बोलते हैं क्या दोस्तों? तो याद रखिएगा उसे हम फोटोसिंथेसिस कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन, क्लोरोफिल में कौन सा पारफिरिन होता है? तो क्लोरोफिल में कौन सा पारफिरिन होता है ये आपसे पूछा है, तो याद रखिएगा मैग्नीशियम पारफिरिन होता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल है, सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप कहाँ चलता है? तो सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी जो क्रियाकलाप चलता है ये चलता है प्रकाश के नीले एवं लाल क्षेत्र में। देख सकते हो एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला सवाल, प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद होता है। तो अंतिम उत्पाद क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट। इसको भी याद रखिएगा, पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट सवाल है थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित ऊर्जा रूपांतरों में से किसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपादित होती है? तो किसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपादित होती है? तो ये होती है प्रकाश से रासायनिक ऊर्जा के द्वारा। तो ये भी पूछा गया क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा। अगला सवाल, प्रकाश संश्लेषण में पर्णहरित की भूमिका है। तो प्रकाश संश्लेषण में जो पर्णहरित की भूमिका होती है वो होता ही होती है प्रकाश का अवशोषण। तो प्रकाश का अवशोषण यहाँ पर सही आंसर होगा। देख सकते हो रेलवे में पूछा गया क्वेश्चन है ये भी। अगला सवाल, प्रकाश संश्लेषण में पौधे कौन सी गैस का अवशोषण करते हैं? तो कौन सी गैस का अवशोषण करते हैं दोस्तों? तो याद रखिएगा कार्बन डाइऑक्साइड का ग्रहण करते हैं, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण में पौधे CO2 को ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन को छोड़ते हैं, याद रखिएगा। अगला सवाल 39 नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण में हरे पौधे द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है? तो अभी मैंने आपको बताया क्या छोड़ा जाता है, ऑक्सीजन। अगला सवाल है, प्रकाश संश्लेषण के समय निकलने वाली गैस का नाम क्या है? तो कौन सी गैस निकली जाती है? ऑक्सीजन निकलती है, तो याद रखिएगा इसको भी। अगला सवाल है, ऑक्सीजन जो प्रकाश संश्लेषण से उत्पन्न होती है कहाँ से आती है ये? तो ये निकलती है जल से, ठीक है ना। अगला सवाल है, प्रकाश संश्लेषण होता है, तो प्रकाश संश्लेषण किस में होता है? तो क्लोरोप्लास्ट में होता है, ये आपको पहले भी बता चुका हूँ, पूछा गया क्वेश्चन है, याद रखिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। 43 नंबर क्वेश्चन है हमारा, प्रकाश संश्लेषण का प्रथर, प्रथम स्थिर यौगिक है। तो प्रकाश संश्लेषण का जो प्रथम यौगिक स्तर है, प्रथम स्थिर यौगिक क्या कहलाता है? ग्लूकोज, इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसी जैविक जैविक क्रिया जिसमें शर्करा तथा वसा का ऑक्सीकरण होता है तथा ऊर्जा मुक्त होती है कहलाती है, तो क्या कहलाती है? श्वसन। ऐसी क्रिया को हम बोलते हैं श्वसन। नेक्स्ट सवाल सवाल है हमारा, श्वसन मापन का यंत्र कहलाता है। तो श्वसन मापन का जो यंत्र कहलाता है उसे बोलते हैं रेस्पिरोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट सवाल बढ़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त होती है, तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस किसके अंतर्गत मुक्त होती है? तो ये होती है श्वसन के अंतर्गत, ठीक है। नेक्स्ट सवाल, रात्रि में वृक्षों के नीचे सोने की सलाह नहीं दी जाती है, क्यों? क्योंकि ये रात्रि के समय CO2 छोड़ते हैं, तो याद रखिएगा इसको, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। एटीपी का अभिप्राय है, तो एटीपी का यहाँ पर क्या मतलब हो जाएगा? तो एडिनोसिस सॉरी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, तो ऑप्शन नंबर ए जो दिया है यहाँ पर सही आंसर होगा एडिनोसिन फास्फे ट्राइफॉस्फेट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अनाक्सी श्वसन में अंतिम उत्पाद होता है, तो अनाक्सी श्वसन में जो अंतिम उत्पाद बनता है वो कौन सा बनता है? तो इथाइल एल्कोहल बनता है, याद रखिएगा अंतिम उत्पाद अनाक्सी श्वसन की क्रिया में। अगला सवाल है, ऑक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद क्या होता है? तो ऑक्सी श्वसन का जो अंतिम उत्पाद होता है वो होता है कार्बन डाइऑक्साइड और जल।
तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर होगा। तो दोस्तों बस इतने ही क्वेश्चन इस वीडियो में लेते हैं, आता है करे हैं, और बाकी जितने भी क्वेश्चन रहे हैं उसको नेक्स्ट पार्ट में लेके आऊँगा। इस तरीके से ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, फिर हम नेक्स्ट पार्ट के एमसीक्यू करने वाले हैं। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि ऐसे ही आपको वीडियो हमेशा की तरह मिलती रहेगी। और मैंने काफ़ी सारे वीडियोस इकोनॉमिक्स, फिजिक्स, biology के बहुत सारे चैप्टर वाइज एमसीक्यू करवाए हैं। अगर उन वीडियोस को आप देखना चाहते हो तो प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखिएगा, काफ़ी हेल्प होने वाली है आपकी। और तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में लिए, जब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट.